गुरु जी सफेद दाग एक ऐसा चर्म रोग एक ऐसा विशय है जिस पर समाज में कई प्रकार की भ्रामती फैल्यू ही है अपवाद भी है मतभेद होता है चुआ चूद जैसा माना जाता है और जिस रोगी को सफेद दाग हो जाते हैं उससे ऐसा दूरी बना के रखी जाती ह है बहुत जादा कभी कभी तो रोगी डिप्रेशन में भी चला जाता है इस वजय से तो सबसे पहले मैं जाना चाहूंगा आखिर सफेद दाग क्या अनुवांशिक रोग होता है सामान्य रोग है और अगर है भी जिस भी तरीके का रोग है तो इसके उत्सरजन की क्या आपनें पेठे केमिठे के मठयाए खाई चाहई जिदूद पीया उपर उपने पेठे मुट्याय खाई इस क्थेद दाग कपडेगे तो आपने मचली खाई दूद पीया स्वेच दोड़तेशर क्लीवर दोड़ता है और शार कली को यनुए तो यदि तेल होता है वो आपने दूद में बोलाके ले लिया, कि डक्टरम कहने सा स्बेब यसमे, स्पेश दाग पढ जाये है आपको दूद प्या, यह मीड कहा के उपर से दूद प्या, या किम नाद में मीड खा लिया आपको स्पेश दाग जाये है यह निन चीजियों का चार गहटे का गया परकना पड़ता यदि लेनी भी है परन्तु स्वेश दाइक चाहे आपको किसी भी किश्म से पड़े हैं मेडिकल सेंस में तो इसका पचार नहीं है परन्तु स्वरस्थ पचार में इसको भी ऐसे समाप्द करते हैं ऐसे कूड़े करकट के धेर को मार्चेश की तिल्ली जिला के स्वाब करती है। अब इसके लिए ऐसे तो बहुत द्वाईये हैं, प्रांतु सबसे असान और सबसे चोटा नुक्सा वो है, चना काला और सिर्का। आप सबसे अंदर 20 ग्राम चनी ब्लोग के रखते हैं। शाम को शिर्के मेंसे निकाल करके, तिर्फला। हरण भेड आमले को तिर्फला गोलते हैं। प्रांतु तिर्फला की रेश्वा है कि 10 ग्राम हरण हरण तो 20 ग्राम भेडा। और 40 ग्राम आमला, तीनों चीजियों की मात्रा ऐसे रखी जाती है, फिर तिरफिला कलाता है, यह पूर्ण काम करता है, अब रात को सुभा बगोवे रात को सिर्के में से निकाल के चनों को, अच्छी तरह तिरफिले में मसल दें, और कपड़े में गांट लगा के, इसको ढख के कहीं भी रखने है, अब सुभा उस में आंकुरे तो वे मेरे लिए हो, और खाने में भी बड़ टेश्टी लगेंगे आपको, अब बीस ग्राम चने खाने में आपने कम से कम, कम से कम, एक घंटा के समय लेना, इससे फालत लगे तो और बेच्छा, जितना आप च काएंगे, इसका रस जाएगा, सिलके का, और तिरफिले का, चने के छिलके और दाल के साथ, उतना आपके खून के अंदर जो है, इफेक्शन के कटानों थे, जिनने स्वेज दाग पड़े थे, वो कटानों समाफत हो जाएंगे, और डेड़ दो मिने बाद आपकी चमड़ी जैसी पहले थी, वैसी हो जाएगे, प्रांतु इसमें एक बात का ध्या रखना, कि दिन का खाना आपका बारवज से पहले पहले है, और खाना खाने में भी आपने पूरा एक घंटा लगाना है, खाना खाते समय दो गलास गर्म पानी, पंदरा से ठारा डिगरी गर्म हो, उ उसमें लसन प्याज अधर का रस्म लाके पीना अत्यवस्यक है, उसका नियम है कि जो भी आपने खाना खाना है उसका छिलका नहीं निकालना, चोकर नहीं निकालना, चोकर के साथ ही रोटी बनानी है, दाल सबजी जो है छिलके वाली, अब इसमें आपने दो चार गराई ख खाना खाया, दो गुट पानी पिया, फिर दो चार ग्राई खाना खाया, दो गुट पानी पिया, पानी पीने में खाना खाने में यदि आप एक घंटा लगा देते हैं, तो मैं दावे से कह सकता हूँ, कि आपके कितने भी पुराने से पुराने स्फेज दाग है, तेन मीन्ने में जो चम्री का और रंग था वो रंग हो जाएगा परंतु इसमें आपको एक तेल की माल्ज करनी हैं तिलों का तेल लें चाहे सर्शों का तेल लें जितना आपने तेल लिया उतना लस्टन शिलके रखते हैं अब इस तेल को स्टील की कड़ाई हो चाहे लोही की कड़ाई हो उसके अंदर इतना धीमियांच पर गर्म करें कि उबलने लगे जब तेल खौलने लगे तो इसमें थोड़ा थोड़ा लस्टन करके डालें क्योंकि लस्टन डालते हैं इसमें जाग बंगती है तेल बाहर नहीं निकलना चाहि यनि एक किलो तेल में एक किलो लस्टन जिलाना है तो एक किलो लस्टन जिलाने में आपका तेल यह है एक किलो का रह जगर, 700, 700 ग्राम अब इसके बाद आप पहले से ही कूट के पीछ के दर्दरा करके सारा समान रख लें जिसमें जैफल, जवित्री, लॉंग, दालचिन्नी, बडी लैची, शोंट, करवी कुट, केसर यह आठ चीजें हैं, सूती कपड़े में धीली गांट बांध के उस तेल केंद डाल दें अब इस तेल को आपने धीमी आँच पे तीन गहेंटे उबागना है, अब इनका सब चीजों का रस जो है, वो तेल में चला जाएगा, अब आपके पास तेल रह गया, धाई सो तीन सो ग्राम, इससे जाधा ने, जलने देना, अब जब आपका तेल थोड़ा रह गया, नीचे उतार लिया, और उसके अंदर से गांट निकाल करके, थोड़ी देर ऐसे उठा के रखनी, फिर आस्ता आस्ता किसी चीज से उसको दबाना, जो उसके अंदर तेल अब और सारा निकल जाए, फिर जब थोड़ी ठंडी हो जा है तो आप हाथ से दबा के उस तेल को निकाल लेना, अब जो चीजें आपके पास ये गांट बांद के रखके थी, सारी चीजें, कूट के पीस के इसका पाउडर बना ले हैं, और जो आपका तेल है इसको लाल रंग की बोतल हो, कांच की बोतल हो तो सोनने पर स्वागा, ऐ ऐसे केमिकल की बोतले आती है, चार-चार लीटर की, पांच लीटर की उती है, उनमें इस तेल को धूप में रखें, और इसके अंदर 20 ग्राम देशी खपूर डाल देना, दिन में दो-तिन बार इस तेल को डखन खोल के हिलाना, क्योंकि गैस बनती है, हिलाने से गैस निकल जाएगी, और तेल में कोई नुक्सान नी होगा, चारी दिन दूप में रखने के बाद, अब इस तेल को आपने माल्स किया करनी, नहने के बाद, एक घंटा सुबा, एक घंटा साम को, तो जैसे गहरी जगा पे गड़्डा खोद दें, और दाएं बाएं की उंची जगा की मिट्टी पानी के साथ बहके हो, गड़्ड अबराबर होता है, ऐसे दाख्समाफत हो जाते हैं, प्रांतु इन में एक बात का पसे ध्यान देना, कि आपने इसमें सिंदा नमक या काला नमक तो आप धीमी मात्रा में ले सकते हैं, आई डिन नमक नी लेना, नहें तो आपको लाब नहीं होगा, और दिन का खाना आप दस वे तक खालें, और रातरी का खाना दिन आस्तोने से गहंटा डेड़ गहंटा पहले खालें, खाना खाते समें दो गलास गर्म पानी, लशन प्याज अधरका रस मिला के पीना अति अश्यक है, खाना खाने के बाद दातन कूला क करके, पांच मिन्ट के लिए आपने बजर आसन बैठना है, फिर बजर आसन से उठकर के, दस मिन्ट आप सहर करें, उसके बाद बीस मिन्ट के लिए आप सब आसन लेग जाए, बीस मिन्ट के बाद पांच मिन्ट के लिए बाही सहर कर मुट लें, तीन मिन्ट के लिए दाही यह थाई मीट का टैम आपको सुबह देड़ना पड़ेगा, साम को आपने आदा गेंटा सेर करने है, जैसे मजरासन से उठे और आपने सेर किया आदा गेंटा, उसके बाद आप धार्मी कताबे पड़ें, धार्मी शिरियर देखें, परिवार से, अड़ प्रोस से, रिष्ट दारी में बाचे दिखरेंगा, ठेक नाव वजे आप सोजाएं, सो वच्चार वजे उठ करके, आपका पेट ऐसे साफ होगा, जैसे सिर से बोच जबेंगा, पर साफ बाद में आएगा, उसके बाद दातन कूला करके, आदा गेंटा कपाल बाटी, पंदरा मींट बसरी का, आर दस बार अगनिसार, पंदरा वीस बार उजेई, पच्ची तीस बार ब्रहमनी, पांच मींट कूबक, एग हेंटा लोन बरोन करना अति अवस्यक, यदिया क्रिया आप प्रती दिन तीर मिन्ने लगतार करते हैं, तो चाहे आपकी पूरी चमनी स्वेद हो चुकी है, दो आपका नचुरली रंग था मां के पेड़ से पैदा होने के बाद, वही रंग आपका दुबार हो जाएगा